Hello Friends, मैं हूं अविनाश कुमार। कल जैसे हमने कहा था कि बीपीएससी आंसर की आने के बाद, लोगों के रिस्पॉन्स आने के बाद एक हम बात करें कट ऑफ के ऊपर। हर कैटेगरी में किस कैटेगरी में क्या जाएंगे, मेल के लिए क्या कट ऑफ रहेंगे, फीमेल के लिए क्या क्या कट ऑफ रहेंगे, ये सब कुछ हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। आंसर क्या आपने मिला रखा है तो एक बार कमेंट सेक्शन में एक बार कमेंट करके ये बताएं कि आपका स्कोर कितने आ रहे हैं। और यहाँ पर किसी भी एग्जाम में आप जाकर बैठो तो वहाँ पर दो ही फैक्टर काम करते हैं कट ऑफ के ऊपर। पहला काम ये करता है कि नंबर ऑफ वैकेंसीज क्या है। नंबर ऑफ वैकेंसीज ज़्यादा होता है तो कट ऑफ कम होते हैं, नंबर ऑफ वैकेंसीज कम होते हैं तो कट ऑफ ज़्यादा होते हैं। तो यहाँ पर नंबर ऑफ वैकेंसीज के ऊपर निर्भर करते हैं। सेकंड पॉइंट ये रहता है कि आपका पेपर का लेवल कैसा था। पेपर का लेवल आप सभी लोग जानते हैं, वैकेंसीज का नंबर भी जानते हैं। वैकेंसी 475 या 400 कुछ के करीब है, 475 से ज़्यादा है, ठीक है। पेपर का लेवल आप सभी लोग जानते हैं। पेपर का लेवल ओवरऑल सीधे तौर पर आप ये कह सकते हो कि 50% प्रश्न ऐसे थे जो मॉडरेट लेवल के थे, 50% प्रश्न ऐसे थे जो टफ लेवल के थे। 50% प्रश्न जो परसेंट प्रश्न को बनाने में आप यदि आप लंबे समय से प्रिपरेशन नहीं करते आ रहे हैं, आप सिलेबस को अच्छे से कवर नहीं कर रखा है, तो ये पेपर आपके लिए नहीं थे। आपको लगभग लगभग जितने भी एग्जाम में बैठे हैं तो सभी ऑप्शन के बारे में कुछ ना कुछ आपके माइंड में ब्रीफ इंफॉर्मेशन होना चाहिए, जिससे आप ऑप्शन एलिमिनेट करके आप प्रश्न का सही उत्तर दे पाओ। आप डायरेक्ट सीधा आप आंसर ढूंढने जाओगे तो आप यहाँ पर आपके स्कोर 70 के नीचे आएंगे, 70 के ऊपर कभी भी नहीं जाएंगे। तो पेपर के ओवरऑल आप देखोगे तो ज़्यादा दोनों लेवल के प्रश्न थे। अब यहाँ पर कैंडिडेट किस स्कोर के ऊपर, किसके ऊपर ज़्यादा अटेम्प्ट लेते हैं, ये जो 50% प्रश्न है जो मॉडरेट लेवल है, इसके ऊपर लोग अच्छे से स्कोर करने की कोशिश करते हैं। अब ये प्रश्न कितने होंगे, 75, पर 75 में भी कुछ गलत करेंगे लोग, कुछ टफ प्रश्न का अटेम्प्ट लिया, इनमें ज़्यादातर गलत होते हैं, कुछ सही हो जाते हैं टफ सेगमेंट में, ये हाल रहते हैं। अब बात कर लेते हैं पेपर का लेवल, आप सभी लोग जानते हैं पेपर का लेवल कैसा था। अब देखते हैं लोगों का स्कोर का क्या रहा। तो स्कोर एक एक मेजोरिटी की बात की जाती है, यानी एवरेज स्कोर क्या निकल कर आया ज़्यादातर, यानी सीरियस कैंडिडेट आपको यहाँ पर एग्जाम देने के लिए लगभग दो लाख दो लाख सत्तर हज़ार टोटल फॉर्म अप्लाई हुआ था, दो लाख सत्तर हज़ार के करीब, ठीक है, दो लाख सत्तर हज़ार के समथिंग। और इनमें से करीब आप मान के चलो दो लाख के करीब एग्जाम लोगों ने दिया होगा। अब इन दो लाख में से एग्जाम में से करीब करीब पचास हज़ार जो सीरियस है, और इन पचास हज़ार में से दस हज़ार ऐसे सीरियस है कि कुछ भी कर सकते हैं इस पेपर के लिए, पर कुछ ना कुछ गलतियां ये लोग कर ही देते हैं एग्जाम हॉल में। तो अब यहाँ कुछ ना कुछ गलती के हिसाब से देखें हम लोग पेपर के ओवरऑल, तो यहाँ पर ज़्यादातर कैंडिडेट की, यानी किसी भी इंटरनेट के ऊपर जो भी स्कोर लोग शेयर कर रहे हैं, जो ज़्यादातर कैंडिडेट एक्टिव होते हैं, कुछ ही कैंडिडेट होते हैं जो इंटरनेट के ऊपर अपना स्कोर नहीं डालते, नहीं तो ज़्यादातर कैंडिडेट स्कोर अपना इंटरनेट के ऊपर डालते हैं। उनके स्कोर के हिसाब से देखें ज़्यादातर लोग यहाँ पर जो स्कोर लेकर आ रहे हैं सेवेंटी सिक्स से लेकर 80 के बीच में स्कोर है ज़्यादातर कैंडिडेट, यानी जो दस हज़ार बीस हज़ार के बीच में जो बहुत ज़्यादा सीरियस है, इनके स्कोर कहाँ पर है, 76 से लेके 80 के बीच में। इनमें से कुछ कैंडिडेट हैं जो लंबे समय से प्रिपरेशन भी कर रहे हैं और इनकी पकड़ सिलेबस के ऊपर भी अच्छी है, इनकी पकड़ जो ऑप्शन चार दिए गए थे उन ऑप्शन के ऊपर भी पकड़ अच्छी है। तो ऐसे कैंडिडेट का स्कोर देखो, कुछ कैंडिडेट जैसे कुछ दोस्तों को ही जानता हूँ जिनका स्कोर एक का 102 है, किसी का 96 है, किसी का 95 है, किसी का 89 है, किसी का 88 है, किसी का 87 है, यानी इस रेंज में लोगों ने स्कोर किया है। इनके नंबर कम है पर रिजल्ट भी यहाँ पर लिमिटेड देना। बीपीएससी सड़सठवीं की तरह आपको एक्स्ट्रा रिजल्ट भी नहीं होंगे यहाँ पर। आपको बीपीएससी सड़सठवीं की तरह कोई भी आ, जैसे एक एडवांटेज होता था कि बीपीएससी सड़सठवीं में आप देखोगे एक दो हज़ार रिजल्ट हमेशा ज़्यादा दिए जाते थे। अब यहाँ पर टेन टाइम रिजल्ट देने तो यहाँ पर एग्जैक्ट लगभग लगभग टेन टाइम ही होंगे, ज़्यादा से ज़्यादा दो सौ तीन सौ रिजल्ट ज़्यादा से ज़्यादा एक्स्ट्रा होंगे, इससे ज़्यादा एक्स्ट्रा रिजल्ट यहाँ पर दिए नहीं जाएंगे। तो एक थोड़ा सा डिसएडवांटेज है। अब यहाँ पर लोगों का स्कोर देखेंगे और उसके हिसाब से हम बात करें और नंबर ऑफ वैकेंसीज आप सभी लोग देख ही रखा होगा एक सौ चार सौ पचहत्तर, अब इसमें शायद सी डी पी को इंक्लूड करके काउंट किया गया है, एक बार आपको देखना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग का कट ऑफ के ऊपर बात करें, कट ऑफ क्या रहेंगे, तो ये मेरा आइडिया है। यहाँ पर मैं प्लस माइनस तीन रखूँगा। प्लस माइनस तीन इसलिए रख रहा हूँ कि क्योंकि एग्जैक्ट आइडिया लगा पाना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इंटरनेट के ऊपर जो लोगों ने अपना स्कोर दे रखा वे बड़े नंबर में कैंडिडेट नहीं है। सिर्फ जो स्कोर के जो ये स्कोर लगभग 1600 करीब टेलीग्राम चैनल के ऊपर आंसर किए आने के बाद अपना रिस्पॉन्स डाला था, उन रिस्पॉन्स में 1600 कैंडिडेट के ऊपर बेस हम लोग ये कट ऑफ के ऊपर बात करें। यहाँ पर यदि ये कैंडिडेट के नंबर 10,000 के करीब भी आ जाते तो एक काफ़ी हद तक एक्चुअल डेटा निकल कर आ जाता, पर 1600 कैंडिडेट भी कम नहीं होते। 1600 कैंडिडेट के हिसाब से हम लोग बात कर रहे हैं ये कट ऑफ, इसमें फेरबदल प्लस माइनस थ्री रहेंगे। ये मैं अभी भी बोल रहा हूँ कि प्लस माइनस थ्री जाएंगे, ज़्यादातर आप उम्मीद करो कि माइनस थ्री रहेंगे, प्लस होने की उम्मीद बहुत कम होंगे, ज़्यादा से ज़्यादा प्लस होते भी है तो करीब करीब मैक्सिमम प्लस जो होंगे टू के समथिंग, प्लस टू मार्क्स के समथिंग हो सकते हैं। ये पॉसिबिलिटी है क्योंकि कुछ कैंडिडेट हैं और यहाँ पर रिजल्ट भी जो देने हैं कुछ ही कैंडिडेट के रिजल्ट देने हैं। एक बड़ा नंबर दस हज़ार पंद्रह हज़ार रिजल्ट नहीं देने। पुराने बीपीएससी की तरह वैकेंसीज के नंबर भी कम है, पुराने बीपीएससी की तरह ऐसा नहीं है कि आपको कम से कम दस हज़ार रिजल्ट देने, बारह हज़ार रिजल्ट देने हैं। यहाँ पर रिजल्ट मैक्सिमम से मैक्सिमम चार सौ के हिसाब से आप बीस गुना आप करोगे, सॉरी दस गुना करोगे तो चार हज़ार से लेकर छः हज़ार के बीच में यहाँ पर रिजल्ट देने हैं। पिछले बार की तरह आपको दस हज़ार के करीब रिजल्ट तो दिए भी नहीं जाएंगे, तो ये भी एक है। और आयोग यदि आपके ऊपर थोड़ा सा मेहरबान हो जाती है तो कुछ एक्स्ट्रा रिजल्ट दे दिए जाते हैं, तो ये कट ऑफ थोड़ा सा कम हो जाएगा। तो ये इसलिए मैंने प्लस माइनस थ्री के रेंज रखा है कि प्लस माइनस थ्री रह सकते हैं, प्लस माइनस थ्री क्या टू कर देते हैं, ठीक है, प्लस माइनस टू रह सकते हैं।
अब यहाँ बात कर लेते हैं जनरल के लिए। सामान्य वर्ग में आप आते हैं तो 84 आपका स्कोर है, 84 के करीब जनरल में आते हैं, 84 के करीब आपने स्कोर कर रखा है तो प्रिलिमिनरी एग्जाम क्लियर होने के चांसेस मैक्सिमम रहेंगे। इससे कम भी है, माइनस दो के कम जाते हैं तो उम्मीद रख सकते हैं फाइनल आप नहीं रहेंगे। 84 से ज़्यादा स्कोर है तो ज़्यादातर आप श्योर रहें कि आपका प्रिलिमिनरी एग्जाम यहाँ क्लियर हो जाएंगे। ईडब्ल्यूएस की बात करें 81, एससी की बात करें प्लस माइनस दो यहाँ भी हो सकते हैं, एससी 75 यहाँ भी प्लस माइनस दो हो सकते हैं, एसटी 71 यहाँ भी प्लस माइनस दो हो सकते हैं, ईबीसी 80 यहाँ भी प्लस माइनस दो हो सकते हैं, बीसी कैटेगरी 82 यहाँ भी प्लस माइनस दो हो सकते हैं, और जो बीसीएल यानी जो तीन परसेंट बीसी कैटेगरी फीमेल के लिए रिजर्वेशन दिए जाते हैं इनके लिए 70 करीब, ठीक है। फिर इसके बाद बात करें फीमेल के लिए 76 आपके स्कोर आ रहे हैं, जनरल फीमेल कैटेगरी में आप आते हैं तो प्रिलिमिनरी एग्जाम क्लियर होने के चांसेस मैक्सिमम रहेंगे, और यहाँ पर भी प्लस माइनस दो जा सकते हैं, ज़्यादातर उम्मीद रहेंगे प्लस माइनस दो होंगे ही होंगे, क्योंकि एग्जैक्ट इंटरनेट के ऊपर लोगों का स्कोर नहीं है, बस सिर्फ कैंडिडेट के जो सैंपल साइज रहा 1600 कैंडिडेट का सैंपल साइज है। अब ये 1600 कैंडिडेट के बेस के ऊपर एग्जैक्ट आइडिया लगा पाना बहुत टफ काम है। फिर इसके बाद ईडब्ल्यू 73 के आसपास प्लस माइनस दो हो सकते हैं, एस सी 62 के आसपास प्लस माइनस दो हो सकते हैं, एस टी 59 के आसपास आपका स्कोर है तो प्लस माइनस दो हो सकते हैं, और ई बी सी की बात करें 69 के आसपास प्लस माइनस दो यहाँ भी हो सकते हैं, और बी सी के कैटेगरी की बात करें तो 72 के जिनके स्कोर हैं 72 के आसपास, इसमें भी प्लस माइनस दो हो सकते हैं। ये रहा बीपीएससी उनहत्तरवीं का, ये मेरा अनुमान है, हो सकता है कि ये गलत हो जाए, पर ज़्यादातर उम्मीद रखें कि इसके आसपास आपका स्कोर है तो उनहत्तरवीं बीपीएससी में आपका फाइनल प्रिलिमिनरी एग्जाम क्लियर होने के चांसेस मैक्सिमम है। तो मैं सजेस्ट ये करूंगा कि आप जब एग्जाम के रिजल्ट आप जब आ जाएंगे उसके बाद आप प्रिपरेशन में लगोगे तो उस समय आप उतने बेहतर प्रिपरेशन नहीं कर पाओगे। जैसे आप जानते हो कि दिसंबर में मेंस एग्जाम ले ली जाएगी। जब दिसंबर में मेंस एग्जाम हो जाएंगे, एग्जाम के रिजल्ट आएगा अक्टूबर के लास्ट वीक में या नवंबर के फर्स्ट वीक में। जब रिजल्ट आप जानोगे नवंबर के फर्स्ट वीक में, उसके बाद प्रिपरेशन के ऊपर लगोगे तो नोट को या जो आपने इससे पहले प्रिपरेशन अच्छे लेवल, अब जितने भी एग्जाम क्लियर करेंगे तो जिनके पेपर अच्छे लेवल, जो जो बहुत अच्छे लेवल कर रखा वही लोग क्लियर करने जा रहे हैं, कोई ऐसे कैंडिडेट को क्लियर करेगा नहीं इस लेवल के पेपर के ऊपर। नेगेटिव मार्किंग होते होने के बाद बाद भी तो ज़्यादातर लोग तो मैं मान के चल रहा हूँ कि वे अपना मेंस के सारी तैयारी पूरी कर चुके होंगे। यदि आपने नहीं किया अभी तक तो मैं सजेस्ट यही कहूँगा कि आपको मेंस एग्ज़ाम अपने लेवल पर प्रिपरेशन स्टार्ट कर देनी चाहिए। जो आपका सारे पेपर वाइज आपका एक आ, जो।
नोट्स होना चाहिए जो जिससे आप इन्फॉर्मेशन को बहुत कम समय में याद रख पाओ और उन इन्फॉर्मेशन को आप मेंस राइटिंग में यूटिलाइज कर पाओ, क्योंकि मेंस राइटिंग आप अपने हिसाब से लिख सकते हो। बस इन्फॉर्मेशन कहाँ पर किस तरह से हमें लिखना होता है ये आपका आर्ट होता है, ये लंबे समय के प्रैक्टिस के बाद आती है। तो यहाँ पर आप कितना प्रैक्टिस करते हैं, किस इन्फॉर्मेशन में कहाँ पर यूटिलाइज करते हैं, ये आपके ऊपर निर्भर करता है। इन्फॉर्मेशन आप यूटिलाइज लिखने राइटिंग में आप, आपको आ गया, ये चीज़ आप सीख गए, अब ये समय के साथ आता है। बहुत सारे कैंडिडेट अपने जो वो हायर एजुकेशन करते हैं वहाँ पर ही लोग सीख जाते हैं, पर कुछ कैंडिडेट होते हैं इसके लिए स्पेशल क्लासेस लेकर सीखना पड़ता है। तो यहाँ पर आप जो कर सको आप अपने लेवल पर करो, जो भी होगा मेंस राइटिंग ही आपको डिसाइड करेगा। तो यहाँ पर ज़्यादा समय आपको मिलेंगे नहीं, दिसंबर में मेंस एग्जाम मान के चलो कि दिसंबर में हो जाएंगे, तो अब इसी के हिसाब से आप अपना आगे की प्रिपरेशन कर सकते हो। चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, और इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय।